नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो आप सभी शिक्षकों के लिए बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आपके विद्यालयों का निरीक्षण जब अधिकारी करने जाते हैं तो वहाँ पे आजकल बच्चे तो गायब हैं, शिक्षकों से ही ये सवाल पूछे जा रहे हैं और उन सवालों का संग्रह हम इस वीडियो में लेके आपके लिए आए हैं, जिसे आपको निश्चित रूप से इन सवालों के जवाब तैयार रखने चाहिए। साथियों, सभी शिक्षकों से मेरा आग्रह है कि इन सवालों के जवाब तैयार रखें ताकि कोई भी अधिकारी आपके विद्यालय में पहुंचता है तो उसका सहजता से आप जवाब दे सकें। जिनके विद्यालय में ये निरीक्षण हुआ है और उनसे सवाल पूछे गए हैं, उन सवालों को भी हमने इसमें समाहित किया है। कुल पंद्रह प्रश्नों का हमने संग्रह किया है। नेक्स्ट पार्ट में आने वाली वीडियोज़ में आपको देखने को मिल जाएगा कि जो बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जो अधिकारियों द्वारा संभावित हैं कि वो पूछे जा सकते हैं, उन सारे सवालों का दोस्तों अगले वीडियो में हम संग्रह लेके आएंगे। छोटा-छोटा वीडियो इसलिए रख रहे हैं ताकि आपको कोई उस तरह की परेशानी ना हो और आपको ईजिली ये प्रश्नों, जो ये प्रश्न हैं उनके उत्तर आपको आसानी से तैयार हो सकें। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। साथियों, ये रहा आपकी स्क्रीन पे पहला सवाल, आरंभिक स्तर पर भाषा सीखने का क्या क्रम है? तो आपके आरंभिक स्तर पर भाषा सीखने का क्रम है सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। चलिए देखते हैं दूसरे क्वेश्चन को। दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, सुबोपली क्या है? जी हाँ दोस्तों, सुबोपल यानी कि अभी जस्ट इसके पहले वाले प्रश्न में कुछ इस तरह से भी पूछा जा सकता है। ये शॉर्टकट है उसका, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखने का शॉर्टकट में इसको बोलते हैं सुबोपली। आपको ट्रेनिंग में भी ये चीज़ें बताई गई होंगी, तो आपको ये चीज़ें कंठस्थ होना चाहिए कि इसका क्रम क्या है। चलिए लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, मिशन प्रेरणा किस शिक्षा पर आधारित है? आप सभी लोग जानते होंगे कि मिशन प्रेरणा बुनियादी शिक्षा पर आधारित है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मिशन प्रेरणा की शुरुआत कब हुई? तो जी हाँ दोस्तों, मिशन प्रेरणा की शुरुआत 4 सितंबर 2019 को हुई थी। दोस्तों, पांचवा प्रश्न है, मिशन प्रेरणा का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? आप अच्छी तरह से अवगत होंगे कि मुख्यमंत्री श्री आदित्यनाथ योगी जी के द्वारा मिशन प्रेरणा का शुभारंभ किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पे है, प्रेरणा लक्ष्य किन विषयों के लिए तैयार किया गया है? तो आप जानते होंगे कि यह दो विषयों के लिए, भाषा और गणित के लिए प्रेरणा लक्ष्य को तैयार किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं दोस्तों, आपका विद्यालय प्रेरक विद्यालय कब माना जाएगा? तो जी हाँ दोस्तों, ये ज़रूर याद रखिएगा, ये तैयार रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। जब हमारे विद्यालय के छात्र छात्राएं प्रेरणा लक्ष्य में दी गई दक्षताओं को प्राप्त कर लेंगे तब वह विद्यालय प्रेरक विद्यालय माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, मिशन प्रेरणा के अंतर्गत उत्तर प्रदेश को कब तक प्रेरक प्रदेश बनाने का लक्ष्य रखा गया है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पूछा जा सकता है आपसे। 31 मार्च 2022 तक ये लक्ष्य रखा गया है मिशन प्रेरणा के अंतर्गत कि उत्तर प्रदेश को प्रेरक प्रदेश के रूप में बनाया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेरणा लक्ष्य किन कक्षाओं के लिए निर्धारित है? तो आप अच्छी तरह से जानते हैं कि प्रेरणा लक्ष्य जो निर्धारित किया गया है वो कक्षा एक से कक्षा पाँच तक के लिए निर्धारित किया गया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। प्रेरणा सूची में क्या दिया गया है? तो दोस्तों प्रेरणा सूची में विषयवार एवं कक्षावार जो लर्निंग आउटकम को परिभाषित किया गया है वो चीज़ प्रेरणा सूची में दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सॉरी, प्रेरणा सूची के अनुसार कक्षा एक दो तीन के लिए कितने लर्निंग आउटकम दिए गए हैं? तो जी हाँ दोस्तों, कक्षा एक दो तीन के लिए चौदह लर्निंग आउटकम दिए गए हैं। ठीक इसी प्रकार अगला क्वेश्चन बन सकता है कक्षा चार पाँच के लिए। देखते हैं प्रेरणा सूची के अनुसार कक्षा चार पाँच के लिए कितने लर्निंग आउटकम दिए गए हैं? तो जी हाँ दोस्तों, चार और पाँच के लिए सोलह लर्निंग आउटकम दिए गए हैं। ये बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, ये सारे सवाल पूछे जा सकते हैं, बहुत ही पूछने लायक ये क्वेश्चंस हैं। आप देखिए तेरहवां क्वेश्चन, प्रेरणा तालिका में एक साथ कितने बच्चों के नाम अंकित किए जा सकते हैं? ये पूछा जा सकता है क्योंकि आपको prerana talika भरनी है तो ये आपको जानकारी हर हाल में होनी चाहिए। तो एक साथ तीस बच्चों के नाम उसमें अंकित किए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, प्रेरणा तालिका को शिक्षक द्वारा कितने माह पर भरा जाएगा? तो प्रत्येक जो तिमाही होती है उसमें से जो prerana talika है उसको शिक्षक द्वारा भरा जाता है, तो ये याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन आज का कि prerana talika को किसके द्वारा प्रमाणित किया जाता है? तो prerana talika को जो प्रमाणित किया जाएगा, अगर इंचार्ज प्रधानाध्यापक है तो वो करेगा, या फिर प्रधानाध्यापक है तो उनके द्वारा prerana talika को प्रमाणित किया जाएगा। तो ये सारे क्वेश्चन हैं दोस्तों जो कॉमन क्वेश्चन जो बनते हैं, अधिकारी आपसे पूछते हैं या फिर इसमें से कुछ क्वेश्चन पूछे भी गए हैं, तो इसको अच्छी तरीके से आप तैयार कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों जो महत्वपूर्ण और इससे संबंधित क्वेश्चंस होंगे उसको हम आपको अगले वीडियो में प्रोवाइड करा देंगे, जिसकी तैयारी आप अच्छे ढंग से कर लीजिएगा। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो? अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कीजिएगा। चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर चाहते हैं कि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलते रहें तो बेल आइकन को अवश्य प्रेस कीजिएगा ताकि इसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में पहुंच सके। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।